Good morning, आज हम Class 1 के लिए Science Chapter 1 से आप लोग को पढ़ाने जा रहे हैं तो आप लोग का First Chapter है Living and Non-Living Things Living Things जिनमें जान होता है उसको Living Things कहते हैं और Non-Living Things जिसमें जान नहीं होता है उसको Non-Living Things तो आपका Chapter है Living and Non-Living Things ठीक है We see many things around us हम लोग अपने आसपास बहुत सारी चीजें देखते हैं ठीक है These things are either Living or Non-Living Things ये चीजें सर लिभिंग भी होते हैं और Non-Living भी होते हैं ठीक है तो Living Things differ from Non-Living Things in many ways Living Things जो होता है Non-Living Things से बहुत अलग होता है क्या होता है वो उससे अलग होता है Living Things need food and water to live Living Things के लिए रहने के लिए क्या होता है खाना और पानी की जोरत होती है तभी वो जिंदा रह सकता है ठीक है Living Things need air to breathe Living Things को सांस लेने के लिए हवा की जोरत होती है क्याची की जोरत होती है हवा की जोरत होती है ठीक है We breathe through our nose तो हम लोग अपने nose से सांस लेते हैं क्याची से सांस लेते हैं Nose से सांस लेते हैं Living Things move on their own Living Things जो है अपने से एक जगह से दूसरे जगह जा सकता है क्या कर सकता है वो एक जगह से दूसरे जगह जा सकता है खुद से जा सकता है ठीक है जो non living things में नहीं होता है, वो खुद से अपने से एक जगा से दुसरे जगा नहीं जा सकता है, और living things खुद से जा सकता है, living things grow, living things जो है, धीरे धीरे grow करता है, वो धीरे धीरे बढ़ता है, जैसे देखे, पहले बच्चे जर्म लेते हैं, तो छोटा रहता है, फिर धीरे धीर वो पेर बन जाता है ठीक है तो living things क्या करता है खुद से grow करता है living things have young ones living things के पास अपने जैसा एक बच्चा भी होता है जैसे इस picture में दिखा रहा है आपको ठीक है जैसे plants, animals and human beings are all living things plants हुए, animals हुए और human beings ये सभी क्या होता है living things होता है ठीक है इसमें जान होता है ठीक है तो non living things cannot move on their home non living things क्या होता है अपने से एक जगा से दूसरे जगा नहीं जा सकता है उसको हमको ले जाना परता है जैसे chair है, table है ये सब क्या है non living things है, book है, pencil है, card है तो ये सब क्या होता है यह अपने से खुद से एक जगा से दूसरे जगा नहीं जाएगा, उसको हमको पहुचाना पड़ता है, ठीक है? They do not need food and water, grow, breathe or have young ones. वो क्या होता है? उसको खाना और पानी की जोड़त नहीं होती है. क्या होती है? non-living things को खाना और पानी की जोड़त नहीं होती है, वो grow नहीं करता है, वो सांस नहीं लेता है, उसके अपने जैसा कोई बच्चा नहीं होता है, ठीक है? इतना आप लोग समझ गया? अब cars, tables, chair, toys and pencils are some non-living things. यह जो है, car है, table है, chair है, toys है, pencils है, book है, यह सभी क्या है? non-living things है, हम आपको बता हैं, यह सभी non-living things है, ठीक है? तो आज इतना ही, फिर अगले class में हम आप लोग को आगे पढ़ाएंगे.